Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही Important Question की, ठीक है, जो मोस्टली पूछा ही जाता है। तो हम पढ़ रहे हैं Bsc पार्ट वन, Bsc आपका फर्स्ट ईयर है और ये आपका सेमेस्टर भी फर्स्ट है, ठीक है। <clears throat> तो इसमें आज हम अगले क्वेश्चंस की बात करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हमारे इस वीडियो का PDF फॉर्म चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और अपनी तैयारी जो है अच्छे से कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन से, ठीक है। क्या कह रहा है, इलेवेंथ क्वेश्चन है हमारे पास, कह रहा है प्रेरणिक प्रभाव को समझाइए, प्रेरणिक प्रभाव को समझाइए या स्पष्ट कीजिए, इसकी सहायता से निम्न को स्पष्ट कीजिए। अब पहले क्या बताना है आपको, प्रेरणिक प्रभाव बताना है, फिर उसकी सहायता से क्या बताना है, निम्न को स्पष्ट कीजिए जो नीचे दे रखे हैं। क्या दे रखा है, कह रहा है कार्बोक्सिलिक अम्लों की अम्लीयता, ठीक है, एसिडिटी ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। दूसरा कह रहा है एलिफेटिक अम्लों की क्षारकीयता, ठीक है, बेसिसिटी ऑफ एलिफेटिक एमीन्स, ठीक। तो ये हमें दो चीज़ें बताना है। पहले आपको बताना है कि आपका जो प्रेरणिक प्रभाव होता है वो क्या होता है, ठीक है, Inductive effect, या Inductive effect आपका क्या होता है। उसके बाद इसी के आधार पर आपको क्या बताना है, कार्बोक्सिलिक अम्लों की अम्लीयता, ठीक है, जिनमें सी डबल ओ एच ग्रुप पाया जाता है, उनकी क्या बताना है आपको, अम्लीयता। दूसरा क्या बताना है, एलिफेटिक एमिनो, एलिफेटिक अमीनो की क्षारिकता, ठीक है, जिनमें आपका एन एच थ्री या एन एच टू ग्रुप लगा रहा होगा, ठीक। चलिए हम बात करते हैं आंसर पे, प्रेरक प्रभाव, ठीक है, Inductive effect आखिर होता क्या है। तो देखो ये किसी अणु में, ठीक है, किसी मॉलिक्यूल में दो परमाणुओं के बीच, दो परमाणुओं के बीच उनमें जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंट हो, डिफरेंस होता है, उनमें जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों, जो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से बंध बना होगा दोनों परमाणुओं के बीच में, उन इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर हल्का सा क्या कर लेगा, पुश कर लेगा, ठीक है। तो यही क्या कहलाता है, यही कहलाता है हमारा Inductive effect, ठीक है। और साथ ही साथ बता दूं कि ये जो Inductive effect होता है वो माली पूरे मॉलिक्यूल में मतलब वितरित हो जाता है। ऐसा नहीं है कि मतलब यहाँ ये, ये चला हमारा पहला कार्बन ले लिया हमने क्लोरीन, फिर क्या है कार्बन, फिर कार्बन, फिर कार्बन, तो ऐसा नहीं है क्लोरीन क्या करेगा केवल इसी, इसी बंध के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, नहीं, इस वाले बंध के इलेक्ट्रॉनों को भी हल्का पुश करेगा और इस वाले को भी, ठीक है। तो ये क्या होता है, पूरे मॉलिक्यूल में हल्का सा वितरित हो जाता है, ठीक है, उत्पन्न हो जाता है, ये इसकी खासियत होती है। चलिए देखते हैं, कह रहा कह रहा ध्रुवीय सहसंयोजक बंध में साझे का इलेक्ट्रॉन युग्म दोनों परमाणुओं के बीच में विद्यमान ना रहकर उस परमाणु की ओर विस्थापित हो जाता है जो अधिक ऋण विद्युतीय होता है। तो दोनों परमाणु का जो सहसंयोजी बंध होता है वो कहाँ, यहाँ बीच में ना रहकर कहाँ पहुँच जाएगा आपका, उधर पहुंच जाएगा जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा। मान लो क्लोरीन कैसा है हमारा, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो ये जो इलेक्ट्रॉन युग्म है वो कहाँ चला जाएगा, क्लोरीन के पास में चला जाएगा हल्का सा, ठीक है।
कह रहा है इस कारण उच्च ऋण विद्युती यानी कि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव परमाणु पर आंशिक ऋण आवेश आ जाता है, ठीक है, जिसको हम डेल्टा निगेटिव से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। इसी कारण क्या आ जाता है उस पर निगेटिव, यानी कि इस पे क्या आ जाएगा आपका डेल्टा माइनस, इस पे कैसा आ जाएगा आपका डेल्टा पॉजिटिव आ जाएगा। और दूसरे परमाणु पर आंशिक धनावेश आ जाता है, जैसे कि हाइड्रोजन पर, ठीक है, कोई भी हो सकता है हाइड्रोजन की जगह जगह डेल्टा प्लस उत्पन्न हो जाता है। सहभाजित इलेक्ट्रॉन युग्म का उच्च ऋण विद्युती यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिव परमाणु की ओर इस प्रकार से विस्थापन को प्रेरणिक प्रभाव या Inductive effect कहते हैं, ठीक है। तो यही क्या कहलाता है, प्रेरणिक प्रभाव या Inductive effect, ठीक है। सहभाजित इलेक्ट्रॉनों के युग्म को कोई भी जो इलेक्ट्रो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उसकी ओर इलेक्ट्रॉन युग्म थोड़ा सा विस्थापित हो जाएगा, तो यही क्या कहलाएगा आपका Inductive effect या प्रेरणिक प्रभाव। जैसे मान लो ये इन्होंने दे रखा है एच सी एल, ठीक है, एच सी एल, तो यहाँ पर ये जो एच सी एल होता है, जैसे कि हमने ऊपर देखा था, तो ये बीच में होना चाहिए, दोनों जो इलेक्ट्रॉन साझे करके क्या बना रहे हैं, बॉन्ड बना रहे हैं, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन बीच में होने चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, जो हाइड्रोजन है और क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड बना हुआ है, तो इसमें क्लोरीन कैसा है हमारा, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो ये इलेक्ट्रॉन थोड़ा सा क्लोरीन की ओर शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है, जिससे क्लोरीन पे माइनस डेल्टा माइनस आ जाएगा, इस पे कैसा आ जाएगा, डेल्टा प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो इसी को कहते हैं हम प्रेरणिक प्रभाव। तो ये देखो अधिक ऋण विद्युतीय है तो इसकी ओर इलेक्ट्रॉन थोड़ा शिफ्ट हो गए हैं, और हाइड्रोजन पे कैसा आ जाएगा, पार्शली पॉजिटिव, और क्लोरीन पे पार्शली निगेटिव, ठीक है, आंशिक रूप से मतलब बहुत कम आता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है जिन परमाणुओं या समूहों की इलेक्ट्रॉन क्षमता यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रॉन ऋणता, ठीक है, हाइड्रोजन या कार्बन की अपेक्षा अधिक होती है, कोई भी परमाणु हो या समूह हो तो उसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो हाइड्रोजन या कार्बन की अपेक्षा कैसी होगी, अधिक होगी, उनका प्रभाव ऋणात्मक प्रेरक प्रभाव होता है, ठीक है। तो उनका प्रभाव कैसा होगा, ऋणात्मक प्रभाव, ठीक है, हाइड्रोजन या कार्बन, हाइड्रोजन या कार्बन से अधिक अगर होगी तो उनका प्रभाव कैसा होगा, माइनस, ठीक है, जिसको हम कहते हैं माइनस आई इफेक्ट, ठीक है, प्रभाव ऋणात्मक प्रभाव, प्रेरक प्रभाव, माइनस आई इफेक्ट इसको हम कहते हैं, जिसे माइनस आई प्रभाव। और जिनकी इलेक्ट्रॉन ऋणता, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन या कार्बन की अपेक्षा कम होती है, यानी कि हाइड्रोजन और कार्बन से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर कम होगी तो वो क्या करेंगे, या वो इलेक्ट्रॉनों को प्रकर्षित करने की क्षमता अधिक होती है, तो उनका जो प्रभाव होता है वो कैसा होगा, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव, जिसे हम प्लस आई इफेक्ट कहते हैं, ठीक है, होता है। किसी परमाणु या समूह पर यदि धनावेश होता है तो वह इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है। सीधी सी बात है भाई, धनावेश कब होगा, जब उस, उस पर इलेक्ट्रॉन कम होंगे, ठीक है। मान लो ये H प्लस की अगर हम बात करें तो ये कब बनेगा, जब ये अपना एक इलेक्ट्रॉन दान कर देगा, तब इस पर एक इलेक्ट्रॉन की कमी आ जाएगी, तो ईजिली ये क्या करेगा कि इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा, ठीक है।
तो जिस पे धनावेश होता है वह इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है, और यदि ऋणावेश होता है तो वह इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करता है। ऋणावेश कब बनता है? कोई भी जब वह अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी से ग्रहण कर ले। भाई जब इलेक्ट्रॉन की अधिकता होगी तभी तो वह ऋणावेश होगा। इस पे एक इलेक्ट्रॉन पहले से ही अधिक है, जब इस पे अधिक है तो दूसरा इलेक्ट्रॉन जब इसके पास जाएगा तो वो क्या करेगा, वो भी इसको इलेक्-, इस वाले इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, रिपेल करेगा। मतलब दूसरा इलेक्ट्रॉन जब जाएगा तो ये इसको क्या करेगा, रिपेल करेगा, यानी कि प्रतिकर्षित करेगा, ठीक है, प्रतिकर्षित, तो ये हो जाएगा आपका प्रतिकर्षित। कह रहा माइनस आई इफेक्ट, जो माइनस आई इफेक्ट होता है, माइनस आई प्रभाव डालने वाले समूह या इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह, ऐसे समूह की हम बात करेंगे जो माइनस आई इफेक्ट दिखाते हैं। तो माइनस आई इफेक्ट कौन दिखाएगा, जो यानी कि इलेक्ट्रॉनों को खींच लेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा, जिनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी वही दिखाएंगे आपका माइनस आई इफेक्ट, ठीक है, माइनस आई इफेक्ट, ठीक, इलेक्ट्रॉन को आकर्षण करने वाले, आकर्षण, ठीक, या इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह। तो ऐसे कौन-कौन से ग्रुप या समूह या एटम हैं जो इलेक्ट्रॉन को आप-, आकर्षित करते हैं। सबसे पहली बात, बात हम करें तो क्या है, N R three plus, N R three plus, यानी कि यहाँ पर जो नाइट्रोजन है उस पर एक इलेक्-, एक इलेक्ट्रॉन कम है, तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, आकर्षित करेगा। एन एच थ्री इस पर भी प्लस का लगा हुआ है तो ये भी इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा। एन ओ टू तो ये भी क्या करेगा, क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन क्या कर रहा है, चार बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ में, तो इस पर भी क्या आ जाएगा प्लस, जो कि इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा। इसकी बात करें S O, S O two R, तो यहाँ पर देखो S O two R, S, S O two R, इसमें एस क्या करेगा, ये भी अपनी ओर इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा। सी एन की अगर हम बात करें साइनाइड, तो ये भी इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। सी डबल ओ एच की अगर हम बात करें तो ये भी क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट करेगा। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सभी हैलोजन मॉलिक्यूल्स, हैलोजन एटम होते हैं जो इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करने की क्षमता रखते हैं। और ओ आर, ठीक है, और ओ एच हो सकता है आपका, बेंजीन हो सकता है, C six H six, C six H six. तो ये स-, इन सभी में इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता होती है, आकर्षित, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता होती है। तो ये क्या दिखाएंगे आपका माइनस आई इफेक्ट को शो करेंगे। नेक्स्ट कह रहा है प्लस आई प्रभाव डालने वाले समूह या इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षित करने वाले समूह। अब वो इलेक-, वो समूह हम देखेंगे जो इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करेंगे। इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित वही समूह करेंगे जिनके पास पहले से इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, जिनके पास इलेक्ट्रॉन पहले से प्रेजेंट होगा। बात करें ओ माइनस, ओ माइनस की अगर हम बात करें तो इसके पास पहले से इलेक्ट्रॉन है, दूसरा इलेक्ट्रॉन अगर हम इसको देंगे या शेयर करेंगे तो ये क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा इलेक्ट्रॉन को। सी डबल ओ माइनस, इसके पास भी इलेक्ट्रॉन है। सी एच थ्री सी, अब देखो ये जो सी एच थ्री ग्रुप होता है, मेथिल ग्रुप होता है, ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का काम करता है। मतलब इसके पास ये ये जो सी एच थ्री लगा है ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का काम करता है। तो ये इलेक्ट्रॉन किसी को देता है, जब देगा तो कैसा हो जाएगा, प्लस का इफेक्ट, ठीक है, और लेगा तो उसमें ऊपर वाला हो जाएगा। तो ये कैसा हो जाएगा आपका सी एच थ्री का होल थ्राइज सी, तो ये भी आपका कैसा दिखाएगा, प्लस आई इफेक्ट, यानी कि इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। इसकी सी एच थ्री का होल ट्वाइज सी एच, तो ये भी सेम है हमारा, ये भी C two H five single bond, तो ये भी हमारा क्या है सेम, ये इलेक्ट्रॉन दान करने का काम करते हैं। सी एच थ्री एच, तो ये भी क्या हमारा इलेक्ट्रॉन दान करने वाला, ठीक है। तो ये सभी क्या है जिनमें मैथिल, एथिल या C double O minus O minus ऐसे एटम परमाणु लगे हों या ऐसे मॉलिक्यूल हों, तो ये सभी क्या करेंगे, आपको प्लस आई इफेक्ट शो करेंगे। क्या करेंगे, प्लस आई इफेक्ट, यानी कि इलेक्ट्रॉन देने का काम करेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करेंगे। नेक्स्ट कह रहा है प्रेरणिक प्रभाव। प्रेरणिक प्रभाव केवल ध्रुवित अणु तक ही सीमित नहीं रहता, परंतु प्रेरणिक प्रभाव संपूर्ण कार्बन श्रृंखला में संचारित हो जाता है, केवल वहीं तक सीमित नहीं रहेगा। ऊपर हमने बात की थी कार्बन, क्लोरीन, फिर hydrogen carbon, hydrogen carbon, hydrogen carbon, तो पूरी श्रृंखला में ये जो प्रेरणिक प्रभाव है ये पूरी श्रृंखला में फैल जाएगा। ऐसा नहीं कि पहले कार पहले कार्बन और क्लोरीन तक ही सीमित रहे, पूरी श्रृंखला में ये फैल जाएगा, ठीक है। यदि दो तीन कार्बन परमाणुओं के बाद इसका प्रभाव कैसा हो जाता है, नगण्य, जबकि दो से तीन कार्बन परमाणु के बाद में इसका जो प्रभाव है वो कैसा हो जाता है, जीरो के लगभग हो जाता है, मतलब ना के बराबर हो जाता है। प्रेरणिक प्रभाव का आई अक्षर या ऐसे डैश के द्वारा व्यक्त करते हैं जिसके जिसके मध्य में तीर का चिन्ह, मतलब इससे इसको, ठीक है, होता है। तीर का कम ऋण विद्युत परमाणु से अधिक ऋण विद्युत परमाणु की ओर निर्देशित निर्देशित रहता है, जैसा कि उदाहरण में दिखाया गया। अगर हम बात करें, ये आपको दे रखा है C H three, C H two, C H two, C H two और ये आपका है सी एल परमाणु। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो सी एल परमाणु है वो कैसा है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। इस पे क्या होगा, ये जो बंध बना हुआ है साझे के इलेक्ट्रॉनों से, तो इस बंध के इलेक्ट्रॉन इसकी ओर थोड़ा सा अट्रैक्ट हो जाएंगे। ऐसे अब क्या करेगा, इस बंध के भी इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट कर, कर लेगा और इस वाले इलेक्ट्रॉनों को भी, और इस मतलब पूरा सिस्टम, पूरे सिस्टम की जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो हल्के से एक परमाणु की ओर, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उसकी ओर हल्के से शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो इस पर कैसा आ जाएगा, प्लस का माइनस का आ जाएगा, भाई इलेक्ट्रॉन इसकी ओर आए। बाकी सब पे कैसा आ जाएगा, इस पे वन टाइम प्लस का आ जाएगा, इस पे टू टाइम, इस पे थ्री टाइम, इस पे फोर टाइम, क्योंकि ये चौथा कार्बन है, एक दो तीन चार, चौथा कार्बन, तो चार फोर टाइम कम इस पे कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा, ठीक। तो ये हो गया आपका प्रेरणिक प्रभाव। कह रहा प्रेरणिक प्रभाव संपूर्ण कार्बन श्रृंखला में संचरित होता हुआ प्रदर्शित किया गया है। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, जो Inductive effect है वो पूरी श्रृंखला में आपको शो किया गया है, ठीक है, संचरित कर दिया गया।
कह रहा प्रेरणिक प्रभाव का कुछ यौगिकों की क्रियाशीलता पर प्रभाव। जो प्रेरणिक प्रभाव होता है आपका आई इफेक्ट, वो, वो उसका जो प्रभाव होता है कुछ यौगिकों की क्रियाशीलता पर उसका क्या प्रभाव पड़ता है, क्या उसमें वेरिएशंस आ जाते हैं, तो वही हमें देखना है। तो सबसे पहले आपको पूछ लिया, ऊपर ही दिया था कि कार्बोक्सिलिक अम्लों का, कार्बोक्सिलिक अम्लों का अम्लीय गुण तथा आपेक्षिक प्रबलता। जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं यानी कि जिसमें C double O H group पाया जाता है, उसका आपका उनका आपको अम्लीय गुण बताना है। उसके बाद आपेक्षिक प्रबलता, मतलब बहुत सारे एसिड दे रखे होंगे, उनमें आपको तुलना करनी है कि कौन सा कम, कौन सा ज़्यादा एसिडिक होगा, कौन सा कम एसिडिक होगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं रिलेटिव स्ट्रेंथ की। कह रहा relative strength and acidic property of carboxylic acids. प्रत्येक अम्ल की प्रबलता इस तथ्य पर निर्भर करती है कि वह कितनी सुगमता से आयनित होकर H प्लस आयन यानी कि हाइड्रोजन आयन देता है। तो कोई भी एसिड हो गया आपका, एसिड में क्या पाया जाता है आपका OH ग्रुप पाया जाता है। क्या पाया जाता है? OH। अब इस OH ग्रुप में से जो हमारा हाइड्रोजन है वो प्रोटॉन की फॉर्म में निकलता है, यानी कि अपना इलेक्ट्रॉन देकर और H प्लस की फॉर्म में बाहर निकलेगा। अब ये कब निकलेगा? जब ये इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचेगा। तो यही, ये जितनी जल्दी से निकल जाएगा ये उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा। जो हमारा H प्लस जितनी जल्दी से निकल जाएगा वही क्या होगा, उतना ही ज़्यादा हमारा कैसा होगा, एसिड होगा, ठीक है। तो सभी अम्लों की जो प्रबलता होती है वो इसी बात पर निर्भर करती है कि वह हाइड्रोजन आयन को कितनी जल्दी से रिलीज कर देता है। तो नेक्स्ट हम देखें अंतर किस में देखते हैं, एसिटिक अम्ल यानी कि C H three C double O H, acetic अम्ल फार्मिक अम्ल की अपेक्षा दुर्बल अम्ल है। जो C H three C double O H है आपका, C H three C double O H, वो फार्मिक अम्ल H C double O H की तुलना में दुर्बल है। क्यों, चलिए देखते हैं। Acetic acid is weak acid than formic acid, क्योंकि इसमें एक मैथिल मूलक यानी कि सी एच थ्री होता है जिसका धनात्मक प्रेरक प्रभाव होता है। भाई अभी हमने देखा था चाहे सी एच थ्री हो हमारा, चाहे C H, C two H five हो हमारा, ठीक है। तो ये सभी क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन देने का काम करते हैं। जब इलेक्ट्रॉन देने का काम करेगा तो इस पर कैसा हो जाएगा, प्लस आई इफेक्ट को शो करते हैं, ठीक है। तो मेथिल समूह होता है जो क्या करता है, जिसका धनात्मक प्रेरक प्रभाव होता है, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रॉनों को देगा। मेथिल मूलक का धनात्मक प्रेरक प्रभाव सी डबल ओ एच समूह के ओ एच भाग तक पहुंच जाता है। इस कारण ओ एच बंध के इलेक्ट्रॉन युग्म ऑक्सीजन परमाणु की ओर विस्थापित हो जाते हैं। कहाँ हो जाएंगे भाई, ऑक्सीजन परमाणु की ओर ही विस्थापित हो जाएंगे। तो ऑक्सीजन अगले वाले हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉनों को इजीली मतलब स्ट्रांगली नहीं खींच पाएगा।
फलस्वरूप कह रहा है इसके उपरांत OH बंध के जो हाइड्रोजन का H प्लस के रूप में आयनन अपेक्षाकृत कैसा हो जाता है, कठिन हो जाता है। भाई ओ ऑक्सीजन को पहले ही सी एच थ्री अपने इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है। अतः C H three C double H में हाइड्रोजन परमाणु सुगमता से आयनित नहीं हो पाता है, जबकि फॉर्मिक अम्ल में सी एच थ्री समूह के स्थान पर हाइड्रोजन परमाणु होता है। इसके विपरीत जो हमारा फॉर्मिक एसिड होता है उसका सूत्र क्या होता है आपका H C double O H. तो इसमें क्या होता है, ये हाइड्रोजन होता है कार्बन के स्थान पर, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन को ना डोनेट करता है ना रिसीव करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो ये ऑक्सीजन हमारा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ऑक्सीजन परमाणु होता है, कह रहे हैं जिसका प्लस आई इफेक्ट सी एल समूह की तुलना में कैसा होता है, बहुत कम होता है। यहाँ पर अगर हम सी एच थ्री की बात करें और हाइड्रोजन की बात करें, ठीक है, तो ये ये हाइड्रोजन जो सी एच थ्री हमारा है ये प्लस आई इफेक्ट एच की तुलना में कैसा होगा, ज़्यादा देगा, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉनों को ज़्यादा डोनेट करेगा इसकी तुलना में, जिसके फलस्वरूप एसिटिक अम्ल फॉर्मिक अम्ल की अपेक्षा दुर्बल हो जाता है, ठीक है। यही कारण है, क्या कारण है, जो सी एच थ्री ग्रुप लगा होता है। चलिए हम दोनों की बात कर लेते हैं। पहले हम बात करेंगे फॉर्मिक अम्ल की, ठीक है। C H three C double O H, C H three C double O H की अगर हम बात करें तो इसमें देखो ये कार्बन है, इस पर एक ऑक्सीजन ये लगा हुआ है आपका, ठीक है, और एक ऑक्सीजन ये लगा हुआ है, ये सिंगल बॉन्डेड ऑक्सीजन है, ठीक है, एक बंद से लगा हुआ है, और ये आपका हाइड्रोजन लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखो इधर ये हाइड्रोजन लगा, तो ये जो ऑक्सीजन होगा, ठीक है, ये क्या करेगा, इस वाले बंद के, ये जो हाइड्रोजन बंधा हुआ है इस वाले बंद के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेगा, और जो ये ऑक्सीजन लगा ये अपने ओर इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा, तो इस वाले ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन थोड़ा सा कार्बन की ओर शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है, और ये हाइड्रोजन क्या होगा, प्लस की फॉर्म में बाहर चला जाएगा आपका, ठीक है, एच प्लस बन के, तो ये निकल जाएगा। अब यहाँ पर देखो इसको कोई इलेक्ट्रॉन दान करने वाला नहीं, दो ऑक्सीजन है, दोनों क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉनों को खींच रहे हैं हाइड्रोजन से, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें एसिटिक अम्ल की, तो इसमें देखो क्या है, ये जो ग्रुप लगा हुआ आपका इतना OH ग्रुप, तो ऑक्सीजन क्या है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जो हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच रहा है। अब इस कार्बन से जो ऑक्सीजन लगा हुआ है ये भी इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, कौन से, ये ऑक्सीजन वाले। अब देखो ये जो सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है ये इलेक्ट्रॉनों को दे रहा है, भाई जितनी जितनी तेज़ी से ये वाला ऑक्सी ये वाला ऑक्सीजन, मतलब ये ऊपर वाला ऑक्सीजन जितनी तेज़ी से इस बंद के इलेक्ट्रॉनों को खींच रहा है, उतनी ही तेज़ी से ये वाला ऑक्सीजन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉनों को दे रहा है। तो इसके खींचने की क्षमता जो है वो कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी, और यहाँ से जो ऑक्सीजन से हाइड्रोजन निकलेगा वो कैसा निकलेगा, थोड़ा देर में निकलेगा, ठीक है, किसकी तुलना में, इसकी तुलना में। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा मोर एसिडिक है वो कौन सा होगा, ये H C double O H, H C double O H कैसा है, मोर स्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो एसिटिक अम्ल जो होता है वो एच सी डबल एसिटिक अम्ल फॉर्मिक अम्ल की तुलना में कैसा होता है, दुर्बल होता है, ठीक है, वीक होता है।
नेक्स्ट हमारा दूसरा कह रहा है विभिन्न क्लोरोएसिटिक अम्लों की अम्लीयता का क्रम अग्र प्रकार होता है। Order of acidity of different chloroacetic acid, ठीक है। डिफरेंट क्लोरोएसिटिक एसिड मतलब उनमें क्लोरीन एक भी हो सकता है, दो भी और तीन भी, ठीक है। तो इसकी हम बात करें, यहाँ पर देखो फर्स्ट कह रहा मोनोक्लोरो एसिटिक एसिड। तो मोनोक्लोरो एसिटिक एसिड की अगर हम बात करेंगे तो इसमें केवल एक ही कार्बन होगा आपका, यहाँ पर सॉरी एक ही क्लोरीन होगा, ये आपका क्या है, कार्बन है, ठीक है। ये क्या आपका क्लोरीन है वन, तो इसलिए क्या हो गया ये मोनोक्लोरो, क्या हो गया मोनोक्लोरो, बाकी इतना पार्ट आपका क्या है एसिटिक एसिड। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसमें ये जो क्लोरीन है ये अपने इलेक्ट्रॉनों को दे रहा है इस कार्बन को, ठीक है। ये हाँ ये जो ऑक्सीजन है ये इलेक्ट्रॉनों को खींच रहा है, ये ऑक्सीजन है ये हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनों को खींच रहा है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन कहाँ जा रहे हैं, कार्बन की तरफ जा रहे हैं, ठीक। अब इलेक्ट्रॉन कार्बन, ये ये इसमें उल्टा तीर लगा हुआ है, इधर लगाओ, ये क्लोरीन खींचेगा इलेक्ट्रॉनों को, ठीक है, कार्बन के इलेक्ट्रॉनों को। तो इस ये क्या होगा कि ये जो हाइड्रोजन का हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन से, ये आपका निकल जाएगा, ठीक है, ये ऑक्सीजन आपका निकल जाएगा। अब देखो तुलना करते हैं पहले कौन सा निकलेगा। इसमें देखो एक ही क्लोरीन लगा हुआ था, यहाँ अगर हम बात करें इस वाले की तो इसमें देखो क्लोरीन एक और क्लोरीन दो आपके लगे हैं, तो इसका नाम हो जाएगा डाइक्लोरो एसिटिक एसिड। तो यहाँ देखो एक ही क्लोरीन खींच रहा था इलेक्ट्रॉनों को, यहाँ देखो दो क्लोरीन, एक क्लोरीन ये और एक क्लोरीन ये, ये नहीं ये उल्टा लग गया, ठीक है, ये हाइड्रोजन है, ये इलेक्ट्रॉन नहीं खींचेगा, ये इलेक्ट्रॉन, दो हाइड्रोजन दो क्लोरीन यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों को खींच रहे हैं और ये ऑक्सीजन लगा हुआ। तो इसकी तुलना में हम कह सकते हैं कि ये वाला इजीली हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, H plus की फॉर्म में बाहर हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ की, तो इसमें देखो तीन क्लोरीन आपको दिखाई दे रहे हैं, कितने, तीन क्लोरीन दिखाई दे रहे हैं, जो कि क्या करेंगे, बराबर शक्ति से, बराबर की स्पीड से इलेक्ट्रॉनों को यहाँ से खींचेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनों को जब तीन तीन लोग खींचेंगे, अभी क्या था केवल एक क्लोरीन था, अब तीन आ गया, तो ये और इजीली आपका जो है निकल जाएगा। तो अगर हम स्ट्रॉन्ग की बात करें तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन हो जाएगा, तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमारा कौन सा हो जाएगा, 3rd वाला, उसके बाद हमारा कौन सा हो जाएगा सेकंड, उसके बाद हमारा कौन सा हो जाएगा फर्स्ट वाला। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम इसमें एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर लगाएंगे तो हमारा कौन सा हो जाएगा, 3rd 2nd 1st, ठीक है। तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, मोर एसिडिक कौन सा होगा हमारा, 3rd वाला, तो ये हो जाएगा trichloro, trichloro acetic acid, more strong acid है। उसके बाद डाइक्लोरो एसिटिक एसिड ये क्या है, उससे कम, उसके बाद मोनोक्लोरो ये क्या है, सबसे कम, ठीक है। तो ऑर्डर आपका क्या हो जाएगा, 3 2 और 1, ये आपका हो जाएगा एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर, ठीक है। नेक्स्ट, तो इसका रीजन क्या है, कह रहा है इसका रीजन यह है कि मोनोक्लोरो एसिटिक अम्ल में एक ऋण विद्युतीय क्लोरीन परमाणु है, डाइक्लोरो एसिटिक अम्ल में दो ऋण विद्युतीय क्लोरीन परमाणु है, इसलिए इसमें अम्लीयता मोनोक्लोरो एसिटिक अम्ल से अधिक होगी। यानी कि जो डाइक्लोरो एसिटिक एसिड है उसमें दो दो क्लोरीन ग्रुप लगे हुए हैं जो क्या करेंगे, एक क्लोरीन एक क्लोरीन परमाणु की अपेक्षा तेजी से इलेक्ट्रॉनों को खींचेंगे। यही कारण है कि जो हमारा डाइक्लोरो एसिटिक एसिड होता है वो मोनोक्लोरिक एसिड एसिटिक एसिड की तुलना में क्या हो जाएगा, अधिक अम्लीय हो जाएगा। तथा इसके बाद कह रहा है ट्राइक्लोरो एसिटिक अम्ल में तीन ऋण विद्युतीय क्लोरीन परमाणु है। अब देखो डाई में कितने थे, दो, अब ट्राइक्लोरो में कितने हो गए, तीन, जो कि ट्राई से अधिक स्ट्रांगली खींचेंगे, ठीक है। अतः इसकी अम्लता डाइक्लोरो एसिटिक एसिड से भी कैसी होगी, अधिक होगी। तो हम कह सकते हैं जो हमारा ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड होता है वो कैसा होगा, मोर मोर एसिटिक होगा, ठीक है, यानी कि इजिली H प्लस वहां से बाहर निकल जाएगा। थर्ड कह रहा है एसिटिक अम्ल की तुलना में मोनोक्लोरो एसिटिक अम्ल अधिक प्रबल है, यानी कि जो हमारा एसिटिक अम्ल है C H three C double O H की अगर हम बात करें, इसकी तुलना में हमारा कौन सा मोनोक्लोरो एसिटिक एसिड, ठीक है, मोनोक्लोरो एसिटिक अम्ल कैसा अधिक प्रबल है। चलिए हम देखते हैं क्यों। मोनो क्योंकि मोनोक्लोरो एसिटिक अम्ल का Cl परमाणु ऋणात्मक प्रेरक प्रभाव के कारण OH बंध का इलेक्ट्रॉन युग्म ऑक्सीजन की ओर हो जाता है। इसके फलस्वरूप हाइड्रोजन प्रोटॉन के रूप में आयनित हो जाता है और Cl, C H two, C double O H प्रबल अम्लीय गुण प्रदर्शित करता है। अगर हम बात करें C H three C double O H की, किसकी, C H three C double O H की, तो इसमें आपको कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम नहीं दिखाई दे रहा सिवाय ऑक्सीजन के, ठीक है। ये हो गया आपका C H three C double O H और ये आपका हो गया C H three C double O H. तो इसमें अगर हम बात करें तो ये ये जो ऑक्सीजन आपका लगा हुआ है, ऊपर वाला जो ऑक्सीजन लगा हुआ है, केवल वही इलेक्ट्रॉनों को, ये वाला ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा, ये वाला इधर खींचेगा और ये ऑक्सीजन क्या है, हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा। लेकिन इसमें कोई और परमाणु नहीं लगा हुआ है इलेक्ट्रोनेगेटिव जो इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचेगा। तो ये क्या करेगा, ये अपनी ओर इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा और यहाँ से प्रोटॉन क्या है, बाहर निकल जाएगा। लेकिन तुलना अगर इसकी की जाए, ठीक है, ये हमारा है मोनोक्लोरो, ये आपका क्या है, मोनोक्लोरो एसिटिक एसिड। इसके साथ में अगर क्लोरो एसिटिक एसिड की तुलना की जाए तो इसमें देखो एक क्लोरीन ग्रुप आपको दिखाई दे रहा है, क्लोरीन परमाणु जो क्या करेगा, देखो सी डबल ओ एच, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, ये हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रॉन खींचते जाएंगे। अब ये क्लोरीन जो लगा हुआ है ये इलेक्ट्रॉन को खींचेगा इस वाले कार्बन से, ये कार्बन क्या खींचेगा, अगले वाले इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा, और ये क्या खींचेगा, और अगले वाले इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा, ठीक है। जो प्रेरणिक प्रभाव वो पूरे सिस्टम में उत्पन्न हो जाता है। तो ये यहाँ से यहाँ तक के इलेक्ट्रॉनों को खींच रहा है, तो हम कह सकते हैं कि ये हाइड्रोजन ये क्या करेगा, ईजिली निकल जाएगा, ये H प्लस की फॉर्म में ईजिली बाहर हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो मोनोक्लोरो एसिटिक एसिड होता है वो एसिटिक अम्ल की तुलना में कैसा हो जाएगा, मोर स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है, प्रबल हो जाएगा। ये आपकी फॉर्म आ गई, यहाँ से एक प्रोटॉन को इनने निकाल दिया, ठीक है, ये एसिड बना दिया, आयनित कर दिया, ठीक है, आयनित अम्ल।
सेकंड कह रहा है एलिफेटिक अमीनो का क्षारीय गुण। जो दूसरा हमसे क्वेश्चन पूछ रहा था वो क्या था, एलिफेटिक अमीनो का क्षारीय गुण। एलिफेटिक अमीनो मतलब कार्बन और अन्य जो परमाणु होगा कार्बन से लगा हुआ, उनके बीच में क्या पाया जाएगा, ये सिंगल बॉन्ड, ठीक है, चाहे कार्बन हो हमारा चाहे नाइट्रोजन हो, तो उनके बीच में कैसा सिंगल बॉन्ड पाया जाएगा, उन्हें कहते हैं एलिफेटिक। क्या कहते हैं, एलिफेटिक अमीनो का क्षारीय गुण। तो कह रहा है basic character of aliphatic amines. इसकी अगर हम बात करें basic character of aliphatic amines, तो बेसिक करेक्टर क्या होता है कि कोई भी जो एटम हो, कोई भी जो हमारा मॉलिक्यूल हो, उसके पास जो इलेक्ट्रॉन पेयर होता है या लोन पेयर होता है या माइनस का चार्ज होता है, वह दूसरे परमाणु को कितनी आसानी से दे सकता है, ठीक है, प्रोटॉन उसको कितनी आसानी से एक्सेप्ट कर सकता है H प्लस आयन, तो वही क्या कहलाती है उसकी क्षारकता गुण कहलाती है, ठीक है। जितनी इजीली अपना जो है इलेक्ट्रॉन पेयर दे देगा वही उतना ही ज़्यादा क्या होगा, मोर बेसिक होगा। चलिए कहते हैं किसी भी यौगिक का क्षारीय गुण इस बात पर निर्भर करता है कि वह कितनी सरलता से इलेक्ट्रॉन, कितनी सरलता से नाइट्रोजन पर उपस्थित एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म यानी कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इसको जो इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग नहीं लेते उन्हें हम कहते हैं लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन युग्म का दान कर सकता है। अब यहाँ पे देखो नाइट्रोजन लिखा हुआ है, नाइट्रोजन क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे पहले लिख दिया अमीनो का क्षारीय गुण, तो अमीन वही होते हैं जिनमें नाइट्रोजन NH2 या NH3 पाया जाता है, वही क्या कहलाता है हमारे अमीन कहलाते हैं, ठीक है। अब ये कितनी जल्दी से अपना लोन पेयर देते हैं वही क्या कहलाता है, तो अमीनो में एकाकी इलेक्ट्रॉन दान करने की क्षमता जितनी अधिक होगी उतना ही क्षारकता का गुण भी होगा। जितनी जल्दी वह अपना इलेक्ट्रॉन पेयर क्या करेंगे दूसरे को दे देंगे, वह उतना ही ज़्यादा क्या होगा, मोर बेसिक होगा, ठीक है। तो कह रहा है मेथिल एमीन में मेथिल समूह के धनात्मक प्रेरक प्रभाव के, यानी कि जो हमारा सी एच थ्री ग्रुप होता है वो कैसा होता है, प्लस आई इफेक्ट को शो करता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन को देता है, के कारण नाइट्रोजन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन अमोनिया की तुलना में आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। भाई अमोनिया की अगर हम बात करें तो अमोनिया हमारा क्या होता है, N H three, N H three क्या करते हैं, इस पे एक लोन पेयर रहता है, ठीक, और दूसरा क्या है हमारा मेथिल एमीन, तो मेथिल एमीन में क्या होगा आपका सी एच थ्री और एन एच टू, तो इसकी तुलना में जो हमारा एन एच थ्री होता है उसके जो लोन पेयर होते हैं वो क्या होते हैं, ईजिली अपना डोनेट कर देता है, क्या कहता है आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं, यानी कि कोई भी जो प्रोटॉन जाएगा एच प्लस वाला वो क्या कर देगा, इनको आसानी से एक्सेप्ट कर लेगा। अतः कह सकते हैं कि मेथिल एमीन अमोनिया की तुलना में अधिक क्षारीय होता है। जो मेथिल एमीन होता है हमारा C H three N H two, वो अमोनिया की तुलना में कैसा होगा, अधिक क्षारीय होगा, ठीक है, अमोनिया की तुलना में अधिक क्षारीय होगा।
देखो क्यों, नाइट्रोजन परमाणु पर जितने अधिक इलेक्ट्रॉन देने वाले एल्किल समूह होंगे, यानी कि सी एच थ्री ग्रुप जितने ज़्यादा लगे होंगे नाइट्रोजन परमाणु से, उस पर उतनी ही अधिक इलेक्ट्रॉन, उतनी ही अधिक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म की उपलब्धता अधिक हो जाएगी, यानी कि वह उतनी आसानी से एकाकी इलेक्ट्रॉन को आज़ाद कर सकता है, डोनेट कर सकता है, जिसके फलस्वरूप क्षारकता भी क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। क्षारकता भी कैसी हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। जो जितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन पेयर दान कर देगा उसकी क्षारकता उतनी ज़्यादा, ठीक है, सीधी सी बात जान लो। कह रहा है विभिन्न अम्लों की क्षारकता यानी कि के बी, क्या क्या कांस्टेंट, बी क्या हमारा बेसिक, बेसिसिटी क्षारकता निम्न प्रकार है। अगर हम बात करें, देखो पहले क्या देखा दे रखा है आपको एन एच थ्री अमोनिया, इस पर एक लोन पेयर होता है, ठीक है। अब इस पर अगर हम बात करें एन एच थ्री की, तो ये जो एन एच थ्री है इसको बाहर से कोई इलेक्ट्रॉन देने वाला नहीं है, ठीक है, तो इसको बाहर से कोई इलेक्ट्रॉन देने वाला नहीं है। तो एन एच थ्री की अगर आप बात करें तो इसको कुछ इस तरह से आपके यहाँ पर हो जाएगा, इसका जो लोन पेयर है वो प्रोटॉन आएगा एच प्लस और क्या करेगा, इसको एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। ये जितनी आसानी से इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा। अभी इसकी कंपैरिजन अगर हम नहीं करें तो ये कितनी भी आसानी से मान लो दे रहा है इलेक्ट्रॉन, अपना क्या कर रहा है, ये हाइड्रोजन को दे रहा है, ठीक है, मान लिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें C H three N H two की, C H three N H two आपका आ जाएगा। तो इसमें देखो ये एक सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है जो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को पहले से ही इलेक्ट्रॉन पेयर दूसरे को देता है। किसके साथ में लगा हुआ है, एन एच टू के साथ में लगा हुआ है। तो इसकी अगर हम बात करें एन एच टू और सी एच थ्री, तो यहाँ पर सी एच थ्री भी क्या कर रहा है, एन एच टू को लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करा रहा है, जिससे जो नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन पेयर होगा वो क्या करेगा, कम शक्ति से, यानी कि इजीली डोनेट नहीं कर पाएगा, ठीक है, हाँ सॉरी, वो क्या करेगा भाई, देखो जो सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ वो भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है और नाइट्रोजन पे पहले इलेक्ट्रॉन है, तो नाइट्रोजन का जो लोन पेयर होगा वो बहुत ही आसानी से, यानी कि बहुत ही जल्दी, कहने का मतलब है वो अन्य परमाणु को दे देगा, ठीक है, जैसे हाइड्रोजन को। नेक्स्ट अगर हम इसकी बात करें, ये आपका हो गया, इस पे कितने दो क्लो दो मेथिल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है, दो मेथिल ग्रुप आपके इस पे लगे हुए हैं, एक सी एच थ्री हो गया, दूसरा सी एच थ्री हो गया। अब ये दोनों क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन देंगे, ये इलेक्ट्रॉन देंगे किसको, एन एच टू को। अब एन एच टू को जब इलेक्ट्रॉन देंगे तो एन एच टू के पास में जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो क्या करेगा, और जल्दी निकल जाएगा, ठीक है, ये लोन पेयर क्या करेगा, और जल्दी निकल जाएगा। अब इसकी अगर हम बात करें इसकी, एक सी एच थ्री ये लगा, दूसरा ये लगा, तीसरा ये लगा। अब ये तीनों सी एच थ्री क्या करेंगे, अपना इलेक्ट्रॉन जो है, यानी कि इलेक्ट्रॉन पेयर किसको रिपेल करेंगे, नाइट्रोजन को। और नाइट्रोजन के पास में जो एक इलेक्ट्रॉन पहले से रहता है इलेक्ट्रॉन पेयर, वो कितनी तेजी से आ, मतलब दे पाएगा, तो इसके आधार पर ये जो आपको बताया कि जितने ज़्यादा मेथिल ग्रुप लगे हों, सी एच थ्री ग्रुप आपके लगे हों, वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को दान करते हैं। उसके आधार पर अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा मोर स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा होना चाहिए आपका, ये थर्ड फोर्थ वाला कौन सा होना चाहिए, ये वाला फोर्थ वाला। इसका मान कितना है, सिक्सटी सेवन, सिक्स पॉइंट नहीं है।
six sorry six point seven ही होगा, कितना? सिक्स पॉइंट सेवन। अभी देखते हैं कैसे आता है। तो इसकी बात करें तो सबसे ज़्यादा वैसे आपका बेसिक कौन सा होना चाहिए, यही होना चाहिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा बेसिक आपका फोर्थ वाला होना चाहिए, और उसके बाद आपका थर्ड वाला होना चाहिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसके बाद आपका सेकंड वाला, उसके उसके बाद आपका फर्स्ट वाला। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्षारकता का क्रम। तो देखो थ्री डिग्री एमीन फर्स्ट आपका हो गया ये वाला थ्री डिग्री, मतलब कोई भी जो परमाणु है वो अगर तीन कार्बन से लगा हुआ है तो उसको हम कहते हैं थ्री डिग्री, जितने कार्बन से लगा होगा उतने कार्बन कहलाता है, ठीक है, थ्री डिग्री। सेकंड हमारा क्या है, टू डिग्री ये वाला, ये जो नाइट्रोजन है ये दो पर, दो कार्बन परमाणु से मिला हुआ है। थर्ड की अगर हम बात करें तो वन डिग्री आपका ये जाएगा C H three N H two. Next गया एन एच थ्री, ये आ गया आपका एन एच थ्री। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को आसानी से कौन दे सकता है आपका ये, ठीक है, थ्री डिग्री, थ्री डिग्री वाला, उसके बाद टू डिग्री वाला, उसके बाद वन डिग्री, उसके बाद एन एच थ्री। क्योंकि इनके पास में आपके पास में जो है सी एच थ्री ग्रुप इस पर कितने लगे हुए हैं, तीन, कितने लगे हुए हैं, तीन। इस पे सी एच थ्री ग्रुप आपके कितने लगे हुए हैं, दो। इस पे सी एच थ्री ग्रुप आपका कितना लगा हुआ, केवल एक, ठीक है, और इस पे कोई भी सी एच थ्री ग्रुप नहीं लगा हुआ है। तो ये सबसे कम आसानी से इलेक्ट्रॉनों को देगा, कहने का तात्पर्य ये है। लेकिन अगर हम बात देखें कि इसका जो वास्तविक क्षारकता का क्रम है उसको हम किस तरह से जज जज करेंगे, ठीक है। तो कह रहा है परंतु वास्तविक क्षारकता का क्रम निम्न प्रकार होगा। अभी तक तो हमने देखा था कि जो मेथिल ग्रुप लगा हुआ था उसके आधार पर किसी भी अमीन का हम क्षारकता क्रम कैसे बताएंगे, यानी कि जितने ज़्यादा मेथिल ग्रुप होंगे वही उतनी आसानी से अपने इलेक्ट्रॉन लोन पेयर को दान कर देगा, ठीक है, प्रोटॉन को दे देगा। अगर हम बात करें वास्तविक क्षारकता का क्रम की तो क्या हो जाएगा, तो वो कुछ इस तरह से हो जाएगा आपका ये <clears throat> सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कौन देगा, टू डिग्री, उसके बाद कौन देगा आपका वन डिग्री अमीन, उसके बाद आपका थ्री डिग्री अमीन। इसका मतलब क्या, भिन्नता का कारण यह है कि तीन एल्किल समूह स्टेरिक सघनता यानी कि स्टेरिक क्राउडिंग उत्पन्न कर देते हैं। स्टेरिक क्राउडिंग क्या होती है, यानी कि स्टेरिक हिंड्रेंस होती है जिसमें कि इलेक्ट्रॉन पेयर आपका क्या हो जाता है, दिखाई नहीं देता। अगर हम बात करें नाइट्रोजन से क्या लगा हुआ था आपके, तीन सी एच थ्री लगे हुए थे, ये ये तो था आपका थ्री डिग्री, ये सी एच थ्री, तो ये था थ्री डिग्री आपका, ठीक है। और इस पे क्या रहा होगा, एक लोन पेयर रहा होगा, ठीक है। तो ये लोन पेयर जो है, ये जो C H three C H three लगे हुए हैं इस पे, ये क्या करेंगे, पूरे नाइट्रोजन को चारों तरफ से लगभग लगभग क्या कर लेंगे, ऐसे इस तरह से क्राउड कर लेंगे, ठीक है, इसको इस तरह से घेर लेंगे। और ये इलेक्ट जो लोन पेयर होगा इसको जो दू, दूसरा प्रोटॉन होगा हमारा वो इसके पास जाएगा तो क्या करेगा, इस भीड़ जैसे, भीड़ कहते हैं ना, भीड़, तो ये इस भीड़ की वजह से वो आसानी से इसके लोन पेयर के पास जा नहीं पाएगा, ठीक है। कंपेरिजन टू किसकी, ये सॉरी एन एच।
और आपका सी एच थ्री और ये आपका C H three, two degree वाले की तुलना में। उसके बाद आपका क्या आ जाएगा वन डिग्री, तो इस पर क्या होगा आपका सी एच थ्री और ये आपका क्या हो जाएगा एन एच टू, ये होगा आपका, ठीक है, वन डिग्री, वन डिग्री, ये टू डिग्री, ये थ्री डिग्री। तो कहने का मतलब ये है कि ये वाला इसको दो दो जो C H three C H three group लगे हुए हैं, ये दोनों क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन दान करेंगे भाई, ये दोनों क्या करेंगे एन नाइट्रोजन को इलेक्ट्रॉन देंगे, और इस पर पहले से एक इलेक्ट्रॉन युग्म है तो ये इजीली निकल जाएगा इलेक्ट्रॉन युग्म यहाँ से, ठीक है, जिसको प्रोटॉन क्या करेगा, एक्सेप्ट कर लेगा। इसकी अगर हम बात करें वन डिग्री वाले की, तो इसको क्या करेगा, एक एन एच, एक सी एच थ्री नाइट्रोजन को इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, और इस पर जो पहले से दो इलेक्ट्रॉन है वो क्या करेगा, जल्दी से ये आप अपने इलेक्ट्रॉन दूसरे को प्रोवाइड करा देगा। इसकी बात करें तो इसके पास कोई प्रोटॉन आएगा तो इसकी, इसके पास जो सघनता है, यानी कि जैसे भीड़ कह सकते हैं, ठीक है, ठीक है, स्टेरिक हिंड्रेंस या स्टेरिक क्राउडिंग, ये क्या कहलाती है, भीड़, जैसे जानते हैं ना भीड़, तो यहाँ पर जाना, भीड़ में जाना थोड़ा मुश्किल रहता है। इसी तरह से ये प्रोटॉन क्या करेगा, नहीं जा पाएगा, या आप कह लो कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो बाहर आसानी से नहीं निकल पाएगा। यही कारण है कि जो हमारा थ्री डिग्री एमीन होता है, थ्री डिग्री एमीन होता है, वो सबसे कम बेसिसिटी को दिखाता है। तो बेसिसिटी का आपका ऑर्डर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका ऑर्डर हो जाएगा टू डिग्री एमीन, उसके बाद आपका ऑर्डर हो जाएगा वन डिग्री एमीन, उसके बाद आपका ऑर्डर हो जाएगा थ्री डिग्री एमीन। तो ये हो जाएगा आपका बेसिसिटी का ऑर्डर, ठीक है। I hope कि आप सभी को समझ में आया होगा। मैं इससे अच्छे और सभी जितने भी आपके Important Question हैं Bsc पार्ट वन के लिए हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, Bsc पार्ट वन आपका सेमेस्टर जिसमें हम कवर कर रहे हैं फर्स्ट, ठीक है, जिसमें हम आपको पढ़ा रहे हैं केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंट, ठीक, जो आपकी परीक्षा में पूछे जाने के चांसेस हैं। तो अगर आपको इसका PDF फॉर्म चाहिए तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इस डाउनलोड कर सकते हैं PDF फॉर्म को और अपनी पढ़ाई जो है अच्छे से कर सकते हैं, जिससे कि आपके मार्क्स अच्छे आएँ, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही साथ लाइक का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना करने का हमें एक जज्बा मिलता है, ठीक है। बस बने रहिए हमारे साथ और अपने सारे एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। Thank you.